तो कैसे हो भाई लोग, सब कुछ बढ़िया चल रहा है ना? मेरे पास आ चुका है infinix Hot 11 2022। यार स्मार्टफोन का नाम लेते लेते वीडियो खत्म हो जाएगा भाई, कितना बड़ा नाम है infinix Hot 11 2022। यार नाम जैसा बढ़िया है, क्या स्मार्टफोन बढ़िया होने वाला है? ऐसे भी स्मार्टफोन को मैं काफ़ी दिन से यूज कर रहा हूँ और स्मार्टफोन के अंदर बहुत सारा कमियां रहने वाला है, तो एक एक कमियां मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूं। अगर आप infinix Hot 11 2022 smartphone को परचेस करने के लिए सोच रहे हो तो ये वीडियो आपको एंड तक तो जरूर देखना होगा, क्योंकि स्मार्टफोन का प्राइस बढ़ चुका है, उसी के साथ स्मार्टफोन के अंदर ढेर सारा कमियां रहने वाला है। अगर आप मुझे पहली बार देख रहे हो, मैं हूं संजॉय, स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो लाइक तो बनता है, सब्सक्राइब भी बनता है। तो शुरुआत करते हैं स्मार्टफोन की खूबसूरत बिल्ड क्वालिटी एंड डिज़ाइन के बारे में। ऐसे भी मैंने किस किया ना, यहाँ पर निशान वगैरह आ चुका है। इसका जो डिज़ाइन रखा है वो देखने में काफ़ी खूबसूरत रहने वाला है, क्योंकि इसका जो फ्रेम रहने वाला है पॉलीकार्बोनेट और पीछे की तरफ पॉलीकार्बोनेट देखने को मिल जाएगा, जहां पर थोड़ा सा ग्लॉसी लुक दिया है। पीछे की तरफ डुअल कैमरा सेटअप और एलईडी फ्लैश रहने वाला है और इन्फिनिक्स का ब्रांडिंग आपको देखने को मिल जाएगा। और कैमरा का जो बाम रहने वाला है वो ना के बराबर रहने वाला है, डे टू लाइफ यूज में कुछ भी दिक्कत नहीं आने वाला है। ऐसे भी स्मार्टफोन जो है पतला होने वाला है, ये तो मैं नहीं कहने वाला हूँ, क्योंकि यहाँ पर आपको थोड़ा मोटा देखने को मिल जाएगा। उसी के साथ स्मार्टफोन हल्का होने वाला है। अगर आप स्मार्टफोन को एक हाथ में यूज करोगे तो थोड़ा सा दिक्कत होने वाला है, क्योंकि इसका जो स्क्रीन का साइज जो होने वाला है वो बहुत बड़ा रहने वाला है। अगर आप मेरी तरह विदाउट बैक केस में स्मार्टफोन को यूज करते हो, भाई ये जो स्मार्टफोन है आपको बहुत ज़्यादा तकलीफ देने वाला है। पहला जो रहने वाला है स्मार्टफोन के पीछे की तरफ ढेर सारा फिंगरप्रिंट का निशान वगैरह आता है, तो आपको बार बार ऐसे क्लीन करना पड़ेगा। उसी के साथ भाई बहुत ही जल्दी क्रैशेस वगैरह आ जाता है। तो मेरा बात मानो यार, इनबॉक्स जो टीपीयू के साथ है उसको चढ़ाकर जरूर यूज करना। स्मार्टफोन में एक चीज मुझे बहुत ही अच्छा लगा है, जो स्मार्टफोन आता है साइड माउंट फिंगरप्रिंट सेंसर के साथ। स्मार्टफोन का जो प्राइस रखा है उसके हिसाब से देखा जाए बहुत ही कम स्मार्टफोन आता है साइड माउंट फिंगरप्रिंट सेंसर के साथ। और इसका जो साइड माउंट फिंगरप्रिंट सेंसर है वो नाम का साइड माउंट फिंगरप्रिंट सेंसर नहीं रहने वाला है, बहुत ही फास्ट रहने वाला है। मैं टैप कर रहा हूँ तुरंत ओपन हो रहा है, टैप कर रहा हूँ तुरंत ओपन हो रहा है। लेकिन इसका फेस अनलॉक इतना ज्यादा फास्ट नहीं रहने वाला है, यहाँ पर लॉक स्क्रीन दिखाई दे रहा है। फ्रंट साइड की तरफ देखा जाए जो स्मार्टफोन आता है सेंटर पंचुअल डिस्प्ले के साथ, डिस्प्ले का बेजल और नीचे जो चेन यहाँ पर छोटा देखने को मिल जाएगा। सेंटर पंचुअल डिस्प्ले के आसपास में थोड़ी सी बेजल यहाँ पर दिखाई दे रहा है, आप यहाँ पर देख सकते हो। ऐसे भी स्मार्टफोन के अंदर आप फुल व्यू डिस्प्ले का मजा ले सकते हो। इसके बाद मैं बात करना चाहूंगा स्मार्टफोन की डिस्प्ले के बारे में। स्मार्टफोन का डिस्प्ले कैसा होने वाला है, स्मार्टफोन की डिस्प्ले में क्या क्या प्रॉब्लम मुझे मिला है, चलिए मैं आपको बताता हूँ। बात किया जाए साइज के बारे में, जो स्मार्टफोन आता है 6.7 inch full HD plus IPS LCD panel के साथ आता है। उसी के साथ यहाँ पर मिल जाएगा नॉर्मल सा 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट और 60 हर्ट्ज को बहुत ही अच्छी तरीके से ऑप्टिमाइज किया है। बात किया जाए ब्राइटनेस के बारे में, 550 निट्स का ब्राइटनेस मिलता है। भाई मुझे लग रहा है यहाँ पर 550 निट्स का जो ब्राइटनेस है वो नाम का मिलता है। आउटडोर में जब मैंने यूज किया मुझे थोड़ा बहुत दिक्कत मिला है। जब मैंने डायरेक्ट सनलाइट में यूज किया यार कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है, आप यहाँ पर देख सकते हो। स्मार्टफोन में जो ब्राइटनेस मिलता है वो इतना अच्छा नहीं रहने वाला है। उसी के साथ ये जो स्मार्टफोन आता है वाइड वाइन एल थ्री सपोर्ट के साथ, आप ओटीटी प्लेटफॉर्म में फुल एचडी में कंटेंट वगैरह नहीं देख पाओगे। वाइड वाइन एल वन का सपोर्ट दे देते तो और भी अच्छा होता, लेकिन आप स्मार्टफोन में यूट्यूब का वीडियो फुल एचडी में देख पाओगे। यहाँ पर 4K में आप वीडियो को नहीं देख पाओगे। एक वीडियो में प्ले कर रहा हूँ, जो कलर वगैरह दिखाई दे रहा है आप यहाँ पर देख सकते हो, सही से दिखाई दे रहा है, कुछ भी दिक्कत नहीं आने वाला है। आप स्मार्टफोन में किसी भी एक एंगल से वीडियो को वॉच कर सकते हो क्योंकि यहाँ पर मिल रहा है आईपीएस पैनल। इसके बाद मैं बात करना चाहूंगा स्मार्टफोन की परफॉर्मेंस के बारे में। स्मार्टफोन में गेम कैसे चलता है, गेम खेलने के टाइम क्या स्मार्टफोन हीट होता है कि नहीं, चलिए मैं आपको डिटेल में बताता हूँ। ये जो स्मार्टफोन आता है यूनी एसओसी की तरफ से टी सिक्स हंड्रेड टेन चिपसेट के साथ, जो कि ऑक्टा कोर चिपसेट है। इसका जो क्लॉक स्पीड रन करता है 1.8 गीगाहर्ट्ज में। उसी के साथ ये जो चिपसेट बना हुआ है 12 नैनोमीटर पर। यहाँ पर जो अंतुतु स्कोर आया है वह है one lakh eighty five thousand plus. Smartphone में आप बीजीएमआई गेम को खेल पाओगे, यहाँ पर आप स्मूथ एंड अल्ट्रा करके खेल पाओगे, उसी के साथ बैलेंस एंड अल्ट्रा करके खेल पाओगे, एच डी एंड हाई करके खेल पाओगे, एच डी आर यहाँ पर नहीं होने वाला है। तो चलिए इसके बाद मैं बात करना चाहूंगा स्मार्टफोन में गेमिंग परफॉर्मेंस कैसे मिलता है। स्मार्टफोन के ऊपर मैंने बीजीएमआई गेम को टेस्ट किया था, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। स्मार्टफोन में जो बीजीएमआई गेम चलता है वो बहुत ही अच्छी तरीके से चलता है यार, स्मूथ सेटिंग में आप बहुत ही आसानी से खेल पाओगे। लेकिन अगर आप बैलेंस ग्राफिक में स्क्रीन रिकॉर्डिंग को ऑन करोगे तो यहाँ पर परफॉर्मेंस जो है ड्रॉप हो जाता है और फोन जो है हीट होता है। ये जो स्मार्टफोन है हीटिंग के मामले में माहिर होने वाला है। अगर आप थोड़ा लॉन्ग टाइम गेम खेलोगे तो ये जो स्मार्टफोन है हीट होता है बहुत। ऐसे भी नॉर्मल यूजर के लिए बहुत ही अच्छा सा स्मार्टफोन होने वाला है। जब मैंने ऐप को ओपन किया था स्मूथली ओपन हो रहा है, जब मैंने ऐप को स्क्रॉल किया था स्मूथली स्क्रॉल हो रहा है। उसी के साथ जो स्मार्टफोन आता है फोर जी बी रैम के साथ और सिक्सटी फोर जी वाला स्टोरेज रहने वाला है। L P D D R four X RAM के साथ आता है और जो स्टोरेज टाइप रहने वाला है E M M C five point one storage type. इसके बाद मैं बात करना चाहूंगा स्मार्टफोन की कैमरा के बारे में। ऐसे भी ये जो स्मार्टफोन आता है पीछे की तरफ डुअल कैमरा सेटअप के साथ, प्राइमरी जो सेंसर रहने वाला है 13 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल रहने वाला है जो डेप्थ सेंसर के लिए। स्मार्टफोन की बैक कैमरा से आप फुल एचडी में 30 एफपीएस पर वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हो और यहाँ पर जो ऑटो फोकस मिलता है वो बहुत ही बेकार की मिलता है। कुछ पिक्चर सैंपल मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ, देखकर आप अंदाजा लगा सकते हो स्मार्टफोन में जो कलर वगैरह आता है कैसे। अब यहाँ पर देख सकते हो मुझे लग रहा है प्राइस के हिसाब से ठीक ठाक कलर प्रेजेंट कर रहा है, लेकिन यहाँ पर जो ऑटो फोकस मिलता है वो बेकार की मिलता है, तो फोकस करने में बहुत ज्यादा टाइम ले लेता है। ये जो स्मार्टफोन आता है 8 मेगापिक्सल सेल्फी कैमरा के साथ, मुझे लग रहा है नाम का 8 मेगापिक्सल का कैमरा मिल रहा है। जो क्वालिटी है भाई इतना अच्छा नहीं है, लो लाइट में अच्छा परफॉर्मेंस नहीं करता है। और कलर वगैरह आप यहाँ पर देख सकते हो। प्रोटेक्ट फोटो की तरफ देखा जाए एज डिटेक्शन आपको ठीक ठाक मिल जाएगा, बैकग्राउंड को बहुत ही अच्छी तरीके से ब्लर किया है, लेकिन स्किन टोन का कलर आप यहाँ पर देख सकते हो बहुत ही बेकार की दिखाई दे रहा है। इसके बाद मैं बात करना चाहूंगा स्मार्टफोन की ओएस के बारे में।
ये जो स्मार्टफोन आता है एक सौ एस डॉल्फिन 10.0 लाइट वर्जन के साथ। और जब मैंने स्मार्टफोन को पहली बार देखा मैं तो चौंक गया यार, मुझे लग रहा है स्टॉक एंड्रॉइड को कस्टमाइज करके यहाँ पर डाल दिया है। यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर इतना ज़्यादा ब्लूटूथ वगैरह नहीं मिलता है और यहाँ पर इतना ज़्यादा एड्स वगैरह नहीं मिलता है। ये चीज़ मुझे बहुत ही अच्छा लगा है। स्मार्टफोन में एक अच्छा फीचर्स मिलता है जो है ओपन इंस्टेंट ऐप करके आप गेम को ना इंस्टॉल करके बहुत ही आसानी से खेल पाओगे। स्मार्टफोन के ऊपर एक टिप्स एंड ट्रिक वीडियो बनाया। अगर आप स्मार्टफोन परचेस करने के लिए सोच रहे हो तो आपको जरूर जानना पड़ेगा स्मार्टफोन के अंदर क्या क्या फीचर्स मिलता है। ऐसे भी जो स्मार्टफोन आता है इनबॉक्स एंड्रॉइड 11 के साथ, यहाँ पर डेडिकेटेड सिम स्लॉट नहीं मिलने वाला है, यहाँ पर आपको हाइब्रिड सिम स्लॉट मिल जाएगा। और यहाँ पर जो सार वैल्यू रहने वाला है वो विद इन लिमिट रहने वाला है। यहाँ पर हैप्टिक जो फीडबैक मिलता है वो अच्छा रहने वाला है। मोटर को बहुत ही अच्छी तरीके से ऑप्टिमाइज किया है। यहाँ पर फोर जी प्लस का कैरियर एग्रीगेशन आपको नहीं देखने को मिलेगा। यहाँ पर नॉर्मल सा फोर जी मिलता है और डाउनलोडिंग या अपलोडिंग जो स्पीड मिलता है वो बहुत ही अच्छा रहने वाला है। यहाँ पर डुअल माइक नहीं मिलने वाला है, जब आप कॉल में बात करोगे तो यहाँ पर बहुत सारा नॉइस का प्रॉब्लम वगैरह आने वाला है। लेकिन भाई यहाँ पर ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग का जो फीचर्स मिलता है वो बढ़िया रहने वाला है। यहाँ पर गूगल डायलर नहीं रहने वाला है। जब आप कॉल में बात करोगे या रिकॉर्डिंग को स्टार्ट करोगे, गूगल वाले आंटी जी का जो झंझट रहता है यहाँ पर नहीं मिलेगा। तो चुप कर आप बहुत ही आसानी से कॉल रिकॉर्ड कर सकते हो। इसके बाद मैं बात करना चाहूँगा स्मार्टफोन की बैटरी के बारे में। क्या स्मार्टफोन चार्ज होने के टाइम हीट वगैरह होता है कि नहीं, उसी के साथ यहाँ पर बैटरी बैकअप कैसे मिलता है, चलिए मैं आपको डिटेल में बताता हूँ। ये जो स्मार्टफोन आता है फाइव थाउजेंड एम एच बैटरी के साथ और इनबॉक्स आता है 10 वाट का एडेप्टर के साथ। अगर आप 10 वाट का चार्जर से स्मार्टफोन को 0% से 100% तक चार्ज करोगे तो फुल चार्ज होने के लिए टाइम लेगा 2 आवर्स 40 मिनट के आसपास में, क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम लेता है। और ये जो स्मार्टफोन है चार्ज होने के टाइम थोड़ा बहुत हीट होता है, ओवर हीट नहीं होता है। उसी के साथ बात किया जाए बैटरी बैकअप के बारे में, स्मार्टफोन को मैं थोड़ा हेवी में यूज कर रहा हूँ, फिर भी मेरा एक दिन आराम से निकल जा रहा है। अगर आप नॉर्मल यूज करोगे तो मुझे लग रहा है डेढ़ दिन आराम से निकल जाएगा, कुछ भी दिक्कत नहीं आने वाला है। तो चलिए इसके बाद आते हैं सीधा कंक्लूजन पार्ट की तरफ। infinix Hot 11 2022 स्मार्टफोन कैसा होने वाला है, क्या स्मार्टफोन को परचेस करना चाहिए कि नहीं। ऐसे भी स्मार्टफोन को जब मैंने परचेस किया था four G B sixty four G वाला वेरिएंट का जो प्राइस था नाइन थाउजेंड रुपीज़, अभी वन थाउजेंड रुपीज़ बढ़ गया है, टेन थाउजेंड रुपीज़ हो चुका है। तो उसके हिसाब से देखा जाए एक नॉर्मल यूजर के लिए यार एक छोटा मोटा गेमर के लिए जो स्मार्टफोन है ज़बरदस्त रहने वाला है। अगर आप गिफ्ट करना चाहते हो आपका मम्मी पापा या एक ऐसे यूजर को जो डे टू लाइफ यूज में नॉर्मल यूज करना चाहता है, तो उसके लिए जो स्मार्टफोन है टेन थाउजेंड रुपीज़ में बहुत ही अच्छा सा स्मार्टफोन होने वाला है। स्मार्टफोन में जो सेल्फी कैमरा है मुझे इतना अच्छा नहीं लगा है और छोटा मोटा प्रॉब्लम तो स्मार्टफोन के अंदर मिल जाएगा, सब कुछ मैंने वीडियो में डिटेल में बताया। तो आपको क्या लगा है infinix Hot 11 2022 ये जो स्मार्टफोन है कैसा होने वाला है, क्या स्मार्टफोन को टेन थाउजेंड रुपीज़ पे करके परचेस करना चाहिए कि नहीं, आप मुझे Comment में जरूर बता सकते हो, क्योंकि सबका राय तो अलग अलग होता है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। उम्मीद करता हूँ मैंने आपका सारे डाउट क्लियर कर दिया। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो एक लाइक करना, उसी के साथ चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑल में क्लिक करना।